झारखंड विकास मोर्चा का अब बीजेपी में विलय होगा, ये घोषणा पार्टी के सुप्रीमो बाबूलाल मरांडी ने की है और बाबूलाल मरांडी अब बीजेपी के कल हो जाएंगे। ऐसे में अल्पसंख्यक लोग हैं, अल्पसंख्यक पार्टी के कार्यकर्ता हैं, जिनसे बात करेंगे कि बाबूलाल के बीजेपी में जाने पर उनकी क्या प्रतिक्रिया है और किस तरह से वो लेते हैं। ये बताइए, आप लोग कब से पार्टी में हैं?
लगभग सन 2014 से।
2014 से। क्या क्या कुछ देख पा रहे हैं जो बाबूलाल जी ने निर्णय लिया है, वो आप लोग को भा रहा है?
नहीं, वो कैसे भाएगा, क्योंकि जब वो आए थे उस वक्त उनका ये कहना था और कि हम जो है ना किसी भी सूरत में भारत भारतीय जनता पार्टी में वापस नहीं जाएंगे। और चूँकि हम लोग अल्पसंख्यक ने ये महसूस किया कि बाबूलाल मरांडी जब आरएसएस को छोड़ करके और भाजपा को छोड़ करके जब आए हैं तो उन पर एतमाद हमारे अल्पसंख्यकों ने और ख़ासतौर से हम लोगों ने की, और उनका एक दो वर्क भी रहा, एक दो बातें भी आई, जिसकी वजह से जब लड़े तो हम लोगों को लगा कि वाकई को अब झारखंड को जो है ना एक ऐसा नेता मिला है जो सबको साथ लेकर के चलेगा। लेकिन ना जाने कहाँ खो गए और अचानक उन्होंने जा कर के निर्णय ले लिया कि भाई हम भारतीय जनता पार्टी में विलय हो रहे हैं, जबकि अल्पसंख्यक समुदाय के लोग आज की परिस्थिति में जो है किसी भी सूरत में भारतीय जनता पार्टी में वो नहीं जा सकता, ना उसकी हिमायत कर सकता है।
लेकिन बाबूलाल जी ने कहा था कि मैं कुतुबमीनार से कूद जाऊंगा फिर भी बीजेपी में नहीं जाऊंगा। ये बयान जो था, अब आप लोग को लग रहा है कि बाबूलाल जी झूठ बोल रहे थे या कुछ और?
नहीं, बाबूलाल जी ने बहुत सही बोला था, चूँकि बाबूलाल मरांडी जी के लिए कहीं कोई जगह बाकी नहीं रही, तो कुतुबमीनार से छलांग लगाने का मतलब है अपने अस्तित्व को ख़त्म कर देना। तो भाजपा में जाना मतलब कुतुबमीनार से छलांग लगाने का मुतरादिफ है, इसलिए वो अपने कथन पर सही है वो। और यही मैं समझता हूँ कि वो छलांग लगा चुके हैं।
छलांग लगा ही दिए समझिए, वो कुतुबमीनार से समझिए वो छलांग लगा ही दिए, उनका अंतिम ही है अब, अब ऊपर उठ ही नहीं सकते वो।
ये विश्वास होता है कि बाबूलाल मरांडी एक बार फिर बीजेपी में जा रहे हैं, जिस घर से वापस आए थे वो?
हाँ, वो तो चले गए अब तो, तो पूरा
लेकिन अल्पसंख्यकों को विश्वास होता है?
विश्वास हो गया अब हम लोग को कि वो चले गए, सेकुलर पार्टी से वो नहीं रहना चाहते हैं।
जब हम लोग वोट में जाते थे तो बोलता था लोग कि जे ई आर एस एस है, आज ना कल ये जरूर जाएगा। ये चीज़ हम लोग को बहुत ज़्यादा इलेक्शन में ये होता था, लेकिन उनके नाम से हम लोग मांडर क्षेत्र में कभी नहीं लड़े। बंधु तिर्की के ही नाम से हम लोग मतलब जो मांडर में लड़े हैं ना, उनका नाम लेने से भी बोलता था ये तो आज ना कल बीजेपी में जाएगा ही, ऐसा लोग बोलता ही था। लेकिन हम लोग बहुत विश्वास दिलाते थे कि नहीं, हम लोग का साफ सुथरा नेता है, ये कभी बीजेपी में नहीं जाएगा और इसका छवि बहुत अच्छा रहा है और इसीलिए ये बीजेपी में नहीं जाएगा। लेकिन मांडर में हम लोग
ये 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 बताइए कि कैसा लग रहा है बाबूलाल जी अब जा रहे हैं तो?
कैसा लगने वाली बात नहीं है, इनका तो शुरू से जो विचार रहा था, आज वो फिर जहाँ से आए थे वहीं चले गए।
तो बाबूलाल जी अगर इस तरह का अगर कदम उठा रहे हैं तो निश्चित रूप से इसमें कोई बहुत आश्चर्य वाली बात नहीं होगी। शुरू से जब वो पार्टी में आए थे तो काफ़ी उनको मान सम्मान, नए पार्टी जब बनाए थे झारखंड विकास मोर्चा, तो हम लोग अल्पसंख्यक समुदाय के लोग खासतौर से काफ़ी मान सम्मान के साथ उनका हम लोग स्वागत किया, उनके पार्टी में भी हम लोग शामिल हुए। मैं पर्सनली अपनी बात कर रहा हूँ, मैं 2006 से उस पार्टी में हूँ और उस समय से मैं अब तक पार्टी से जुड़ा ही हुआ हूँ। और लेकिन इस तरह इस तरह का जो उनका निर्णय है, लेकिन कहीं ना कहीं एक सीरियस डाउट भी था उनके प्रति हम लोगों को, लेकिन जो बात अभी उजागर हो गया, सामने आ ही गया है, आप लोग जान ही रहे हैं।
अल्पसंख्यकों को विश्वास नहीं हो रहा है कि बाबूलाल मरांडी बीजेपी में जाएंगे, लेकिन इतना जरूर तय है कि जिस आरएसएस विचारधारा से वो आते थे उस विचारधारा को फिर से एक बार गले लगाने को जिस तरह से बाबूलाल आतुर हैं, ये शायद अल्पसंख्यकों को विश्वास नहीं हो पा रहा है कि वे वही बाबूलाल हैं जो बाबूलाल कभी कुतुबमीनार से छलांग लगाने की बातें करते थे। सहयोगी संजय के साथ अशोक कुमार, MUKHAR SAMVAD, रांची।
17 फरवरी 2020 को रांची स्थित जगन्नाथ मैदान पर झारखंड विकास मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष आदरणीय बाबूलाल मरांडी जी के नेतृत्व में झाविमो का भाजपा में विलय कार्यक्रम आयोजित की गई है। इस कार्यक्रम में लाखों की संख्या में उपस्थित होकर विलय कार्यक्रम को सफल बनाएं। जोहार।